अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही अमेजिंग ड्रिंक की रेसिपी। हेल्दी होने के साथ साथ टेस्टी भी है, बड़े तो बड़े बच्चे भी इसे बहुत शौक़ से पियेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आसानी से आप तक पहुंच सके। इस ड्रिंक को बनाने के लिए सबसे पहले हम जेली तैयार करेंगे। एक पैन में 2 गिलास यानी कि तकरीबन 500 ml पानी गर्म करेंगे और जेली का पूरा पैकेट इसमें डाल देंगे। इसको ज़्यादा पकाना नहीं है, बस इतना पकाना है कि सारी चीज़ें अच्छे से पानी में डिज़ोल्व हो जाएं। बहुत आसानी से बन जाती है, बस 2 से 3 मिनट का टाइम लगेगा। अब जिस बर्तन में जेली को सेट करना हो उसमें ये सारी जेली का पानी डाल देंगे। पहले इसको हम रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने देंगे, उसके बाद इसको उठाकर आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। अब इधर हम 2 गिलास पानी लेंगे और इसको अच्छे से उबलने देंगे। अब इसमें तकरीबन आधा कप sabudana डालेंगे। साबूदाने को मीडियम फ्लेम पर तकरीबन 15 से 20 मिनट तक पकने देंगे। मैंने साबूदाने को भिगाया नहीं था, लेकिन अगर आप साबूदाने को पहले से भिगा दें तो 10 से 12 मिनट में ये पक जाएंगे। इसको तब तक पकाना है जब तक ये ट्रांसपेरेंट ना हो जाए। अब हम इसको छान लेंगे और फ़ौरन ही इसके ऊपर ठंडा पानी डाल देंगे, जिससे इसका जो कुकिंग प्रोसेस है वो भी रुक जाएगा और साथ ही आपस में ये चिपकेगा नहीं। इसको चम्मच की मदद से अच्छे से खोल देंगे। इसको एक तरफ रखते हैं। इधर जेली को भी रखे हुए आधा घंटा हो चुका है। अब ये अच्छे से सेट हो चुकी है। अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। इसको छोटे-छोटे क्यूब्स में काट लेंगे। वैसे इसको बनाने की जो पूरी डिटेल है वो पैकेट पे लिखी होती है। मेन चीज़ पानी है। पानी बहुत हिसाब से डालिएगा, तभी जेली अच्छी सी सेट होगी। मैंने straberry flavour के लिए है, आपको जो सी पसंद हो ले लीजिए। किसी भी ड्रिंक में अगर जेली डाल दी जाए तो इसका लुक और टेस्ट दोनों ही बढ़ जाता है, साथ ही ये बच्चों को बहुत पसंद आता है। तो आप देख सकते हैं कितनी अच्छी सी जेली सेट हुई है, बिल्कुल शीशे के जैसे ट्रांसपेरेंट और स्मूथ। अब इसको हम एक तरफ रखते हैं। इधर एक बोल में दूध लेंगे। मैंने 750 ml दूध लिया है। ये उबला हुआ full fat दूध है। अब हम इसमें 1/4 cup condensed milk मिलाएंगे। अगर आपके पास condensed milk नहीं है तो 4 चम्मच चीनी मिला लीजिए। अब हम इसमें 5 से 6 चम्मच roohafza मिलाएंगे। अगर आपको roohafza का फ्लेवर कम पसंद है तो कम कर लीजिए, और अगर ज़्यादा पसंद हो तो और ऐड कर लीजिए, ये आपकी चॉइस पर है। अब हम इसमें कुछ बारीक कटे हुए dryfruits मिलाएंगे। आप dryfruits अपने हिसाब से जो सा पसंद हो मिला लीजिए। अब हम इसमें sabudana मिला देंगे। मिक्स करने के बाद ठंडा होने के लिए फ्रिज में रख देंगे। अगर घर में बुज़ुर्ग हैं और ठंडा नहीं पीते तो उनके लिए निकालने के बाद फिर फ्रिज में रखिएगा। जब ड्रिंक अच्छे से ठंडा हो जाए तब हम फ्रिज से निकालेंगे। अब जो जेली हमने बनाकर रखी हुई है वो मिलाएंगे और हल्के हल्के हाथ से मिक्स करेंगे और ठंडा ठंडा सर्व करेंगे।
तो अगर आपको रेसिपी ज़रा भी यूज़फुल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। साथ ही अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। ये ड्रिंक इतना रिफ़्रेशिंग है कि पीकर आपकी सारी थकान उतर जाएगी। साथ ही ये पेट भी भरने वाला है क्योंकि हमने इसमें साबूदाने का इस्तेमाल किया है। मेहमान के लिए बना रहे हो तो थोड़ा गार्निश भी कर लें। यकीन करें ये ड्रिंक आपको, आपकी फैमिली मेम्बर्स को और जिसको भी सर्व करेंगे बहुत पसंद आएगा। स्पेशली इफ्तार में बनाइए, सब पीकर खुश हो जाएंगे। तो ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझको अपना फीडबैक ज़रूर दीजिए कि आपका ये ड्रिंक कैसा बना। आने वाली ईद आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। अपना और अपनी फैमिली का बहुत ध्यान रखिए। फिर मिलेंगे इंशाल्लाह एक नए वीडियो के साथ। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।